दोस्तों अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो I am sure कि आपको mutual fund में SIP कैसे करते हैं ये जरूर से जरूर मालूम होगा लेकिन stock SIP कैसे करते हैं ये आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में हम detail में बात करेंगे stock market में stocks में SIP कैसे करते हैं तो जानने के लिए वीडियो क पूरा देखिए छोटी सी वीडियो है to the point है और यहां पर आप बहुत कुछ सीखेंगे share market investing के बारे में नमस्कार दोस्तों मैं हूँ Mr.Party और मैं आपका स्वागत करता हूँ stock for retail पर stock markets related एक नई जानकारी के साथ तो share market में हमारे तीन broader category के stocks होते हैं large cap stocks, mid cap stocks और small cap stocks इन ती किनों stocks की जो market capitalization होती है वो अलग-अलग होती है हम detail में उसके बारे में नहीं जा रहे है क्योंकि हमारे वीडियो का यहां पर topic है stocks में SIP करने का, SIP का मतलब होता है systematic investment plan जब भी हम mutual fund में SIP करते हैं तो हमें एक certain date पता होती है उस certain date पे हमारे bank account से कुछ पैसे कर जाते हैं औ महां पर basically हम कुछ units buy करते हैं और हमारे total जो units होते हैं उस units में add हो जाते हैं अब यहां पर जब share market में SIP की बात आती है तो SIP करने का एक ऐसा तरीका है जिसमें की एक certain basket होती है उस basket में certain stocks होते हैं और उन stocks में एक certain date पर माल लिजिए कि हर महीने की 4 तारीक को buying trigger होती है उन stocks म अब यहां पर सबसे बड़ी problem यह होती है कि जिन stocks की SIP हमने लगा रखी यानि कि जिन stocks में certain past तारीक को हम buy करने का order लगा रखे हैं उन stocks में हमें एक अच्छी buying price नहीं मिल पाती है तो उससे क्या होता है कि ultimately जो हमारा यह share का SIP होता है वो एक mutual fund जैसे SIP में बदल जाता है य ultimately यह mutual fund SIP जैसा ही हो जाता है तो यहां पर आपको simple तरीका बताते हैं जो तरीका हम अपनाते हैं share market में मालीजी हमारा एक share है उस share का नाम है AB share और इस share में मालीजी हमें करनी है SIP यानि कि systematic investment plan के थैत हमें investment करना है तो हम क्या करते हैं इस share को पहले तो अपने watch list में रख लेत है और इसमें आने वाले समय में growth का scope है based on that हमने watch list में रखा हुआ इसको अब हमारी यहां पर planning यह है कि हम हर महीने इसमें investment करेंगे investment का तरीका यहां पर simple and clear होगा वो यह होगा कि हर महीने में अगर दो हपते में red candle दिख गई हमें यहां पर red candle है हाला कि green color से यहां पर candle बन बट स्टिल इसको आप red candle समझिए दो week में अगर red candle हमें दिख गई है तो वहां पर हम एक buy कर लेंगे इस particular AB stock में उस महीने हमारी buying हो जाएगी अगर किसी मन्त में हमें दो continuous week में red candle नहीं मिलती है तो हम उस week में investment नहीं करेंगे stock में simple right अब यहां पर आपका सवाल यह होगा क कि भाई पहले दो हफते में red candle मिल गई तीसरे हफते भी red candle हो गई चौथे हफते भी red candle हो गई पूरा का पूरा महिना red हो गया हमने तो पहले दो red candle में ही buy कर लिया था अब वहां पर क्या होगा कि उस certain month में हमारी 2 SIP चली जाएंगी यानि कि हमारा जो ultimately average buying price है वो हमें कम करन है माल लीजिए एक ही महीने में चारो red candle form हो गई तो हमने यहां पर भी buy कर लिया हमने यहां पर भी buy कर लिया अब सिंस यह fundamentally strong stock है fundamentally strong stock का एक important rule यह होता है कि यह आपको higher highs higher lows वाला pattern मना के देते हैं यानि कि कुछ ऐसा chart pattern मनता है कि हमेशा chart price उपर की तरफ ही जाता है long term में और गिरावट होने के साथ एक नया high बनाता जाता है तो माल लीजिए हमने यहां पर investment कर दिया दूसरी red candle पे फिर हम जब यहां पर investment कर रहे होंगे तो कहीं न कहीं low के आसपास investment कर रहे होंगे obviously low जो है perfect low कोई भी नहीं पता कर सकता है लेकिन इस particular strategy के साथ हम एक अच्छी average buying price न मिल रहा है लेकिन हमें returns कैसे मिलेंगे यहां पर तो returns obviously यहां पर आप देख सकते हैं कि since यह fundamentally strong stock है और long term में यहां पर एक higher highs higher lows वाला pattern बन रहा है तो long term में ऐसे stocks AB जैसे stocks एक अच्छा returns देने का potential रखते हैं ठीक है अब यहां पर इस example को clear way में समझ लेते हैं तब आपको December के महिने में दो लगातार red candle मिली यहां पर एक buying हो गई फिर यहां पर red candle मिली buying हो गई फिर red candle मिली buying हो गई तो यहां पर आप देख रहे होंगे कि आपको लगातार red candles मिल रही थी तो ऐसे में क्या हुआ है prices नीचे की तरफ जा रहे हैं लेकिन आपको पता है कि यह fundamentally strong stock है अ इस टॉक नहीं यहां पर देखें तो आपको एक हाइयर हाइज हाइयर लोज वाला पैटन बना के दिया तो ऐसे में किन ही दो हफ्तों में लगातार आपको रेड केंडल दिख जाती है तो सिंस आपको मालूम ही है कि आगे चलकर प्राइस मेरी बाइंग प्राइस से उपर जा एक important point जो कि हम miss कर देते हैं investing करते समय वो ही होता है कि हमें अपनी portfolio को diversify भी करके रखना होता है तो जब भी हम SIP कर रहे हैं systematic investment plan के जरी है investment कर रहे हैं तो वहाँ पे जैसे कि हमने एक stock select किया था AB दूसरा stock जब हम select कर रहे हूं तो कोशिश हमारी यह हो नहीं है कि similar industry का ना हो वो दूसरी industry का हो ताकि हम अपनी portfolio को diversify कर सके और ऐसी situation में diversification की situation में long term में वहाँ पे portfolio को strong बना सके ठीक है चलिए इसके साथ ही साथ कुछ ETFs भी हमारी portfolio में रह सकते ETFs का यानि कि exchange credit funds ETFs क्या होते हैं detail में हमने already discussions कर रखे हैं आप just type करिए stock for retail ETF आपको वीडियो मिलेगी इन तरगे stocks रहेंगे पहला यहाँ पे एक mix रहेगा mid cap, large cap और small cap का fundamentally strong stocks दूसरा यहाँ पे रहेगा different sector के stocks यानि कि यहाँ पे sectoral based diversification रहेगा और तीसरा यहाँ पे रहेगा ETFs अब यहाँ पे आपका argument हुए हो सकता है कि नहीं भाई gold भी हमें जाहिए silver भी हमें चाहिए तो आ यहाँ पे investment करने के लिए opt कर सकते हैं ठीक है अलगी यहाँ पे किसी तरह का recommendation नहीं है कि आप just यह करिए वो करिए यहाँ पे based on certain SIP techniques जो कि मैं personally follow करता हूँ मैं आपके साथ वो share करने की कोशिश कर रहा हूँ ठीक चलिए अब यहाँ पे एक simple screener देखते हैं इस screener के जरिए basically हमें कुछ options मिल सकते हैं जहाँ पे हम further deep analysis कर सकते हैं और उसके बाद हम decide कर सकते कि whether किस तरह के stocks में हमें long term के लिए SIP mode के लिए जाना चाहिए तो यहाँ पे basically हमारे पास ऐसे stocks होने चाहिए जिनका की market के application basically यहाँ पे कम से कम 10,000 crore से जादा हो और इसके साथी साथ return on equity यहा पे 20% से जादा हो और इसके साथी साथ return on capital employed यहाँ पे देखें तो इसको भी हम कर देते हैं पिछले 5 सालों का return on capital employed यहाँ पे 20 से जादा हो और इसके साथी साथ company dividend अगर दे रही हो dividend yield अगर एक से जादा हो तो हमारे लिए वह plus point होता है और dividend yield एक से जादा होने का मतलब और इसके साथी साथ यहाँ पे company का debt to equity है वो एक से कम हो यहाँ पे अगर हम 0.5 कर दे तो वो ज्यादा अच्छा रहेगा और इसके साथी साथ company का sales growth जो है पिछले 5 सालों का 15 से जादा हो और profit growth यहाँ पे पिछले 5 सालों का देखें तो 15 से जादा हो तो यहाँ पे यह जो particular query है हम इस query को run करेंगे तो हमें कुछ certain stocks मिलेंगे अब यहाँ पे हम वो stocks आपसे discuss नहीं करने जा रहे है क्योंकि एक तरह का फिर से recommendations में चला जाएगा जो कि हम बिलकुल नहीं कर रहे हैं आप company की further analysis कर सकते हैं और वहाँ से अपने लिए एक watch list create कर सकते हैं और decide कर सकते हैं क किन company में systematic investment plan के जरिये investment किया जा सकता है हमने simple सी strategy यहाँ पर discuss की कि दो हपतों में अगर लगातार हमें red candle दिख जाती है तो वहाँ पर simple सी हमारी एक bind बन जाती है क्योंकि एक गिरावट हमें मिल रही होती है और हमें पता होता है कि वो गिरावट ultimately आगे चलकर higher highs, higher lows वाला pattern ह बना के हमें देगी, तो I think यहाँ पर clearly आपको समझ में आगया होगा कि यह जो particular systematic investment plan है कैसे काम करता है stocks में SIP करने का और किस तरह से हम अपने लिए एक watch list create कर सकते हैं, तो इस वीडियो में फिलाल इतना है दोस्तों, उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी और इसम कोई भी सवाल है तो comment जूरू करिए और दोस्तों as usual यह information किसी तरह का buying, selling, advice बिल्कुल नहीं है, हम आप लोगों के लिए information ला रहे हैं ताकि आप भी stock market के बारे में सीख सकें